Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, आज हम आपको अपने इस वीडियो में Sleeve-less Stand Collar कुर्ते की कटिंग करना बताएंगे। हमने बहुत ही आसान तरीके से इस कटिंग को करना बताया है। दोस्तों, अगर आप हमारा वीडियो अच्छे से समझना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम अपने इस कुर्ते की मार्किंग और कटिंग करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, हम यहाँ पर जो कुर्ती बनाने वाले हैं उसके लिए हमें मेज़रमेंट चाहिए। तो यहाँ पर हमारा मेज़रमेंट कुछ इस प्रकार से है। हमने यहाँ पर देखिए अपने कुर्ते की टोटल लेंथ रखी है 43 इंच। यहाँ पर शोल्डर हमारे 15 इंच, अपर चेस्ट हमारा यहाँ 33 एंड हाफ इंचेस है और फुल बस्ट हमारा यहाँ पर 34 इंच है। वेस्ट की बात करें तो यहाँ पर वेस्ट हमारा 28 इंच है, जबकि हमारे यहाँ पर टक्स पॉइंट 10 इंच पे है। हिप यहाँ पर हमारी 38 इंच है और आर्मोल यहाँ पर हमारे 15 इंच है।
चूँकि हमारे यहाँ पर कुर्ती स्लीवलेस है इसलिए हमने यहाँ पर स्लीव्स का कोई मेज़रमेंट नहीं लिया है।
तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर जो कुर्ता बनाने वाली हूँ उसमें मैं लाइनिंग यूज़ करूँगी। तो लाइनिंग को मैंने इस तरीके से धुलकर और सुखाकर इस पर मैंने प्रेस करके इस तरीके से डबल फोल्ड कर कर इस तरीके से सेट कर लिया है। यहाँ पर देखिए ये इस तरीके से ये ओपन साइड है और ये बैक साइड है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये फोर लेयर के अंदर मैंने इसे फोल्ड कर लिया है। इसके बाद में यहाँ पर देखिए जो हमारा मेन फैब्रिक है वो कुछ वो इस तरीके का है। यहाँ पर हमने जो मेन फैब्रिक लिया है वो हमने टोटल जो हमारी लेंथ है उससे हमने 4-5 इंच एक्स्ट्रा लिया है। तो इस तरीके से हमें मेन फैब्रिक लेना है।
और यहाँ पर जो हमने अस्तर लिया है वो हमने टोटल 2 मीटर लिया है।
इस तरीके से यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है टॉप से। इसके बाद में यहाँ पर पौन इंच का इस तरीके से आपको एक लाइन और ड्रॉ करनी है। अब इसके बाद में हम टोटल लेंथ की मार्किंग करेंगे और मार्किंग हम इस वाली लाइन से करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से आपको इंची टेप रखना है। और यहाँ पर देखिए जो हमारी, अ, कुर्ते की लेंथ है वो 43 है, बट हम लाइनिंग इसमें कम रखेंगे। तो यहाँ पर हम
तो यहाँ पर हमारा लाइनिंग देखिए 40 एंड हाफ इंच यहाँ पर आ रहा है, तो हम यहाँ पर पूरा ले लेंगे।
यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब हम यहाँ पर शोल्डर का मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जितने हमारे शोल्डर है उसमें प्लस वन इंच ऐड करते हुए हम यहाँ पर सबसे पहले मार्किंग करेंगे। तो शोल्डर 15 इंच है, 15 में 1 इंच ऐड करेंगे तो हो जाएगा 16। तो 16 का हम हाफ यहाँ पर इस तरीके से मार्किंग करेंगे। एक मार्किंग हम यहाँ पर करेंगे ताकि हम स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर सके। इसके बाद में हम यहाँ पर कॉलर ऐड करेंगे, तो इसलिए यहाँ पर हम 3 इंच का मार्किंग करेंगे इस तरीके से, और यहाँ से हम यहाँ पर इस तरीके से शोल्डर डाउन करेंगे। जो हमने इस तरीके से यहाँ पर पौन इंच की लाइन ड्रॉ की थी, एक लाइन हम और यहाँ पर नीचे की तरफ ड्रॉ करेंगे इस तरीके से, और इस वाली लाइन को हम थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और फ्रंट वाले में भी हम इस तरीके से शोल्डर डाउन कर लेंगे।
इस तरीके से हमें यहाँ पर शोल्डर डाउन करने हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ पर सबसे पहले आर्मोल का मार्किंग करेंगे। तो आर्मोल का मार्किंग करने के लिए जो हमारी ये वाली लाइन है, यहाँ से हम इंची टेप रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए आर्मोल निकालने का एक फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारी चेस्ट है, चेस्ट हमारे यहाँ पर थर्टी फोर है। हम यहाँ पर लाइनिंग यूज करेंगे और प्रॉपर हमें यहाँ पर फिटिंग का चाहिए ये वाला सूट, तो हम इसके अंदर प्लस दो इंच ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा थर्टी सिक्स। तो देखिए थर्टी सिक्स में हम भाग देंगे छः का, तो ये हमारा आ जाएगा छः, प्लस इसके अंदर हमें थोड़ा सा लूजिंग चाहिएगा तो प्लस एक इंच हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन। तो हम यहाँ पर सेवन इंच आर्मोल का मार्किंग करेंगे, ठीक है। इसके बाद में हम यहाँ पर वेस्ट की मार्किंग करेंगे। अगर आपकी हाइट नॉर्मल है तो आप यहाँ पर फोर्टीन इंच पर मार्किंग कीजिए। अगर आपकी हाइट नॉर्मल से थोड़ी ज़्यादा है, मतलब साढ़े पाँच या साढ़े पाँच फुट से ज़्यादा है, तो आप यहाँ पर फिफ्टीन इंच भी रख सकते हैं। इसके बाद में आपका जो भी चाक आप रखना चाहते हैं उस पर आपको मार्किंग करनी है। तो मैं यहाँ पर जो चाक रखती हूँ नॉर्मली में भी मैं यहाँ पर ट्वेंटी वन एंड हाफ इंच रखती हूँ और या ट्वेंटी टू भी रखती हूँ। तो मैं यहाँ पर ट्वेंटी वन एंड हाफ पर मार्किंग करूँगी इस तरीके से। और ये जो हमने मार्किंग की है इस मार्किंग पर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इस तरीके से हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। अब हम यहाँ पर देखिए जो हमारा मार्किंग है वो हम यहाँ पर लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा अपर चेस्ट है वो थर्टी थ्री एंड हाफ है। इसके अंदर हम एक इंच की लूजिंग डालेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा thirty three point five plus one inch thirty four. अब इसके अंदर हम डिवाइड करेंगे चार, तो ये आ जाएगा हमारा एट पॉइंट सिक्स टू फाइव। तो यहाँ पर देखिए eight point six two five, तो यहाँ पर पौने नौ इंच के आसपास यहाँ पर आएगा। तो हम यहाँ पर ये वाली मार्किंग करेंगे, ठीक है। इसके बाद में जो हमारा टक्स पॉइंट है, यहाँ से देखिए जो ये लाइन है, यहाँ से देखिए टक्स पॉइंट हमारा यहाँ पर दस इंच पे है, तो दस इंच पे इस तरीके से मार्किंग करेंगे। और यहाँ पर चेस्ट हमारा थर्टी फोर है, तो हमने यहाँ पर दो प्लस लूजिंग ली थी, तो दो प्लस लूजिंग में हमारा हो जाएगा थर्टी सिक्स। तो यहाँ पर जो हमारा थर्टी सिक्स होगा यहाँ पर उसका हम वन फोर्थ करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा नौ। तो यहाँ पर नौ इंच पर हम इस तरीके से मार्किंग करेंगे। प्लस अब वेस्ट पे आते हैं तो वेस्ट में भी प्लस दो इंच ऐड करेंगे लूजिंग का, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एट में प्लस दो ऐड करेंगे तो हो जाएगा थर्टी। तो थर्टी का वन फोर्थ लगाएंगे तो ये सेवन एंड हाफ।
सेम हम यहाँ पर हिप में भी दो इंच की लूजिंग डालेंगे तो यहाँ पर जो हमारी हिप है थर्टी एट तो उसमें दो इंच ऐड करेंगे तो हो जाएगा फोर्टी फोर्टी का हम वन फोर्थ लगाएँगे तो हो जाएगा हमारा यहाँ पर दस इंच। तो इस तरीके से हमें ये मार्किंग करनी है। सेम इसके बाद में अगर आपको घेरा स्ट्रेट न चाहकर ए लाइन शेप में चाहिए तो आप उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर घेरे की मार्किंग करें। बट मैं यहाँ पर अपना घेरा स्ट्रेट रखूँगी तो मैं यहाँ पर जो मैंने हिप का मार्किंग किया है उतना ही मैं यहाँ पर अपने घेरे का मार्किंग लगाऊँगी। ये जो मैंने मार्किंग की है इस मार्किंग को मैं मिला लूँगी। ये देखिए इस तरीके से हमें मार्किंग करनी है। बट ये मार्किंग में यहाँ पर देखिए इस तरीके से कॉर्नर्स निकल रहे हैं तो इन कॉर्नर्स को हमें अपने हाथों से अच्छे से ड्रॉ कर लेना है ताकि ये कॉर्नर्स की शेप अच्छे से बैठ जाए। ये देखिए इस तरीके से हमें ये मार्क कर लेना है। इसके बाद में फ्रेंड्स हम यहाँ पर स्लीव्स ऐड नहीं करेंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर ऑफ शोल्डर रखने वाले हैं। विदाउट स्लीव्स हम ये कुर्ता बना रहे हैं तो हमें यहाँ पर देखिए स्टिचिंग के लिए जो हम यहाँ पर कॉलर ऐड करेंगे उसके लिए हमने हाफ इंच सीम अलाउंस लिया है। इसके बाद में आपको यहाँ पर जो पट्टी रखनी है आप उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर मार्किंग कीजिए। मुझे यहाँ पर पट्टी रखनी है दो इंच की, तो मैं यहाँ पर सवा दो इंच का इस तरीके से मार्किंग करूँगी और इसे इस तरीके से मिला लूँगी। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने चूंकि जिस तरीके से शोल्डर डाउन किए थे तो शोल्डर मेरे थोड़े से आउट जा रहे हैं, तो मैं इसे यहाँ पर इस तरीके से वापस से शोल्डर डाउन करूंगी। इसके बाद में हम यहाँ पर शेपर टूल का इस्तेमाल करेंगे और शेपर टूल से देखिए यहाँ पर जो हमने ये वाली मार्किंग की है, इस वाली मार्किंग को देखिए जो हमने यहाँ पर अपर चेस्ट पे मार्किंग की थी उस मार्किंग से हमें यहाँ पर इस तरीके से इसे मिला देंगे। इस तरीके से हमें इसे मिला लेना है। और यहाँ पर जो हम मार्जिन लेंगे वो हम यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ डेढ़ इंच लेंगे, इससे ज़्यादा हमें मार्जिन नहीं लेना है। ज़्यादा मार्जिन लेंगे तो हमारा यहाँ पर जो फैब्रिक है वो खिंचाव लेगा और खिंचाव लेने के बाद में जो हमारी फिटिंग है उसमें प्रॉब्लम क्रिएट होगी। तो ये इस तरीके से मैंने डेढ़ इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले यहाँ पर देखिए जो हमारा बैक वाला पार्ट है उसमें हम नेक की इस तरीके से मार्किंग ड्रॉ कर लेंगे। हल्का सा हमें यहाँ पर इस तरीके से मार्क कर लेना है ताकि हमारी कॉलर परफेक्ट तरीके से हम यहाँ पर स्टिच कर सके। तो सबसे पहले हम इसे इस तरीके से कट करेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आप हमारे ब्लाउज कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबरों पर आप हमसे संपर्क करें। हमारे ब्लाउज कोर्स की फीस मात्र दो हज़ार रुपये है। इस तरीके से आप यहाँ पर इस तरीके से कुटका लगा लीजिए। ये हमारा यहाँ पर फिटिंग का है, तो यहाँ पर हमें इस तरीके से कुटका लगा लेना है। इसके बाद में देखिए जो हमारे ये वाले निशान हैं, इन वाले निशानों को हम बैक वाले पार्ट पर इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। इस तरीके से हमने यहाँ पर इस तरीके से बैक पार्ट में भी इसे ड्रॉ कर लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो हमारा ये वाला नेक है, बैक वाला नेक है, उसकी हमें कटिंग करनी है। तो इस तरीके से हम इसे कट कर लेंगे। इसमें हमें ज़्यादा डीप देना नहीं है क्योंकि हम कॉलर, Stand Collar यूज़ करेंगे, इसलिए इसे इस तरीके से कट करना है। इसके बाद में हम इसे इस तरीके से हटा देंगे। अब जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है, इसमें भी हमें शोल्डर डाउन करने हैं, तो इसे हम इस तरीके से कट करते हुए डाउन कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, फ्रंट में भी हमें यहाँ पर डीप कटिंग करनी है, तो यहाँ पर हमें देखिए तीन इंच इस तरीके से मार्किंग करनी है और एक बॉक्स क्रिएट कर लेना है इस तरीके से। और इसमें भी हमें यहाँ पर इस तरीके से शेप देते हुए इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने इसे कट कर लिया है। अब चूंकि हमारा ये जो बैक वाला पार्ट है, बैक वाले पार्ट में हमें गले में आने के लिए हमें कुछ जो हमारा बैक वाला पार्ट है उसमें हमें ओपन रखना है बैक से। तो यहाँ पर देखिए हम तकरीबन पाँच इंच इस तरीके से मार्किंग करेंगे और इसे हम यहाँ पर इस तरीके से कट कर कर ओपन कर लेंगे।
आप चाहें तो यहाँ पर जिप भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज जैसे मैंने यहाँ पर इस तरीके से ओपन रखा है, आप भी यहाँ पर ओपन रख सकते हैं। तो इस तरीके से हमने लाइनिंग की कटिंग कर ली है। अब हम अपने मेन पार्ट को कट करेंगे इसी लाइनिंग के अकॉर्डिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सबसे पहले लाइनिंग कट कर ली थी। लाइनिंग कट करने के बाद में जो हमारा मेन फैब्रिक है उसको मैंने इस तरीके से दो दो पार्ट में इस तरीके से बिछा लिया है। आप ध्यान रखें, अगर आपका फैब्रिक जो है उसमें बूटियां हैं तो आप बूटियों का खास ध्यान रखिए। मेरी यहाँ पर जो बूटियां हैं वो ऊपर की तरफ है, तो दोनों पार्ट को मैंने इस तरीके से बूटियों को देखकर अरेंज कर लिया है। इसके बाद में देखिए जो हमारा लाइनिंग है हमने कट किया था उसे हम इसके ऊपर, इस मेन फैब्रिक के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और इसी के अकॉर्डिंग हम इसे कट कर लेंगे। मेन फैब्रिक को आप हो सके तो थोड़ा एक्स्ट्रा ही कट कीजिएगा, क्योंकि जब आप इसे चिपकाएंगे तो थोड़ा सा फैब्रिक आपको एक्स्ट्रा चाहिए होगा। तो यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा इस तरीके से कट कर लूँगी। फ्रेंड्स, इसकी स्टिचिंग मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में बताऊंगी। इस वाले पार्ट में आपको सिर्फ मैं इसकी कटिंग बता रही हूँ। तो आई होप दोस्तों आपको यहाँ पर मेरी इस कुर्ते की कटिंग आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर इसकी कटिंग कर ली है। उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो दोस्तों हम फिर आपसे मिलेंगे एक नई वीडियो नई इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।